दोस्तो तिन जानवरों को आदमखोर कहा जाता है और किस वज़ा से वो कोई जानवर आदमखोर बनता है दोस्तो जब कोई जानवर इनसानों का सिकार करना स्टार्ट कर देता है तो उसे आदमखोर कहा जाता है लेकिन दोस्तो अब बड़ा प्रस्णिया उड़ता है कि आखिर क्यों कोई जानवर आदमखोर बनता है दोस्तो जब कोई जानवर घायल हो जाता है या उपने बढ़ने के साथ कमजोर होने लगता है तब ये जानवर इंसान का सिकार करना प्रारंब कर देते हैं क्योंकि इनको लगता है कि इंसानों का शिकार करना अन्य जीओं का शिकार करने से कई गुना आसान है और वे जानवर आदम खोर बन जाते हैं